हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ये ब्यूटीफुल सा back blouse design. तो चलिए हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ब्लाउज को ऑलरेडी कट करके रख लिया है। इसकी लंबाई हमने यहाँ पर चौदह इंच लिया है। चेस्ट थर्टी फोर का वन फोर्थ ले लिए हैं और दो इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। कमर हमारा ट्वेंटी एट है और एक इंच प्लस हमने टक्स के लिए किया है। आर्म होल हमने लिया है सेवन इंच, शोल्डर भी हम यहाँ पर सेवन इंच ही ले लिए हैं। अभी हमें नेक की चौड़ाई लेना है तो यहाँ पर चार इंच हम नेक की चौड़ाई रख रहे हैं। ये boat neck पे बनेगा और शोल्डर हाफ इंच हम डाउन करेंगे। अब इसकी जो डीप है वो हम यहाँ पर तीन से साढ़े तीन इंच रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर तीन इंच रख रही हूँ, आप तीन से साढ़े तीन इंच रख सकते हैं। तो इस तरह से पहले हमें बॉक्स बना लेना है। अब यहाँ पर हमें boat neck का शेप दे देना है, तो इस तरह से हम राउंड शेप देंगे। तो हमने यहाँ पर शेप दे दिया। अब इसके बाद नीचे का डिज़ाइन, तो देखिए इसको पूरा आपको नाप लेना है और इस तरह से टेप को फोल्ड कर लेना है और सेंटर पे जो भी आएगा उसका मार्क करके आप जितना ब्रॉड यहाँ पर रखना चाहते हैं तो उतना रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चार इंच रख रही हूँ, आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इस तरह से मार्क करने के बाद हम यहाँ से ये गले का जो है back side के नेक का हम शेप दे देंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पर शेप दे देना है। तो हमने ये शेप दे दिया है। इसको मैं अच्छे से डार्क कर ले रही हूँ ताकि जब हम इस पर पेपर रखें तो उस पर भी ये मार्क आना चाहिए। तो पहले हमने ले लेना है इस तरह से कैनवस पेपर, ये प्रेस वाला है, आप चाहे तो दूसरा वाला भी ले सकते हैं। तो इसे हम हमारी जो लंबाई हो, जितनी हमारी ब्लाउज की लंबाई है उतना ही आपको इस पेपर की लंबाई रखनी है और इसके ऊपर हम अच्छे से ऐसे सेट कर लेंगे। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो हमने जो निशान लगाया हुआ था वो दिख रहा है, तो वहीं पर हमें डबल इस तरह से निशान लगा लेना है। तो हम वहाँ पर मार्क कर ले रहे हैं। अभी हम इसको अलग रख लेते हैं ब्लाउज को और यहाँ पर मार्किंग और अच्छे से कर लेते हैं ताकि दूसरी साइड भी हमारी ये जो मार्किंग है वो आ जानी चाहिए। तो इस तरह से हमने डार्क कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ से बराबर हम कट कर लेते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ थोड़ा सा कैनवस पेपर छोड़ते हुए देखिए देखिए इसे मैंने फोल्ड कर दिया है और एक इंच की मार्जिन देते हुए बाकी जो कैनवस पेपर है उसे हम कट करेंगे। तो इस तरह से हमारी cutting हो गई है। अभी देखिए अंदर की तरफ भी हमें कट करना है, तो अगर आप ना ना भी करें तो भी चलेगा। आप ऐसे ही इसको ना अपने ब्लाउज के जो back side है उधर आपको प्रेस करना है। यहाँ पर मैं कट कर ले रही हूँ, अगर आप नहीं भी करेंगे ना तो भी बहुत अच्छे फिनिशिंग के साथ ये बनेगा, क्योंकि जहाँ से हमने मार्किंग किया है बस वहीं पर आपको सिलाई लगाना है। बट यहाँ पर मैं यहाँ पर cutting कर ले रही हूँ।
तो इस तरह से हमने इसे कट कर लिया है। अब इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से हमें ओपन कर लेना है और हमारा जो back side का पल्ला है जो हमने कट किया है अस्तर वाला, उसे हमें ले लेना है और सेंटर पे हम कट लगा लेंगे और इसे ओपन कर लेते हैं, मतलब खोल लेते हैं। और इसको हमें इस तरह से सेंटर पे सेट कर लेना है और प्रेस से इसे हमें चिपका लेना है। प्रेस बकरम है तो हम प्रेस से चिपकाएंगे, अगर आपका नॉर्मल बकरम है तो आप सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर आयरन लगा लिया है। अब इसे हम साइड में रखें और पट्टी ले लेते हैं, जो हमें पट्टी रेडी करना है। तो इस तरह से चौड़ा में हमें पट्टी ले लेना है और इसको, ये छोटा है पट्टी तो इस पर मैं दूसरा पट्टी और लगा के पट्टी पे हम सिलाई करेंगे। तो इस तरह से सिलाई लगा लेना है। ये हमारी उरेब की पट्टी है, उरेब में मैंने यहाँ पर कट किया है। अगर नहीं है तो आप नॉर्मल भी स्ट्रेट पट्टी भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से हमने पट्टी को ज्वाइन कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर हमें सिलाई लगाना है, जैसे हम डोरी बनाते हैं ना ब्लाउज में अपने, बस वैसा ही आपको डोरी बनाना है। बस यहाँ पर ये डोरी को आपको थोड़ा सा ना मोटा रखना है ताकि वो भरा भरा सा लगे। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा ब्रॉड में सिलाई लगा रहे हैं। तो इस तरह से पूरे पट्टी पे आपको सिलाई लगा लेना है। तो हमारी सिलाई लग के कंप्लीट हो गई है। अब नीडल की सहायता से हम इस पट्टी को पलट लेंगे। तो इस तरह से हमने इसे पलट लिया है। अब इसे हमें चार भाग में डिवाइड कर लेते हैं। इस तरह से चार भाग में भाग में हमने कर लिया है और इसे हम कट कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे कट भी कर लिया है, दो हमारा ऊपर के लिए और दो हमारे नीचे के लिए। अभी सबसे पहले क्या करना है, आपको जो हमने अटैच किया हुआ था back side का अस्तर वाला कपड़ा उसे ले लेना है। और जैसे मैंने निशान लगाया है सेंटर पे, आप लोगों को दिख भी रहा होगा, वहीं पर इस पट्टी को रख के पहले हम सिलाई लगा लेंगे। ये मैं सिलाई यहाँ पर इसलिए लगा रही हूँ, एक तो ये अनविजिबल हो जाएगा, मतलब दिखेगा नहीं सिलाई, और दूसरा ये है कि हमारा ब्लाउज का जितना भी भार है वो इसी पट्टी पे डिपेंड है, मतलब इसी पे है, तो इसलिए इस पे अच्छे से सिलाई दो तीन सिलाई लगना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए एक सिलाई तो हमारी हो गई है अभी, मतलब हमने अस्तर पे लगा लिया है, और दूसरी सिलाई फिर हम लगाएंगे जो आगे आप वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, और दूसरी पट्टी जो है हम नीचे की तरफ अटैच करेंगे, यहाँ पर भी डबल सिलाई लगा के दोनों पट्टी को हमने यहाँ पर लगा दिया है। और मैं इस तरह से आपको बता रही हूँ ना कि आपकी आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। कभी-कभी क्या होता है कि हमने हमारा जो एक पल्ला है वो हम पलट लेते हैं, दूसरा पल्ला फिर उल्टा हो जाता है। तो अगर आप इस तरह से ब्लाउज़ रेडी करेंगे तो आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होने वाला है।
उल्टा सीधा का। तो अब हमने ले लिया हमारा मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक ले लेंगे और अस्तर वाला जो हमारा कपड़ा है उसको हम इसके ऊपर रखेंगे और अच्छे से सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको ना विशेष रूप से पट्टी का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि पट्टी कहीं सिलाई में दब ना जाए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर हम पिन ऑफ कर लेंगे। तो देखिए पट्टी को हमने यहाँ सेंटर पे रखा है, अब यहाँ पर हम पिन ऑफ कर लेते हैं। दूसरी साइड भी पट्टी पे इस तरह से रख के पिन लगा लेते हैं। वैसे भी हमें पिन लगाना ही रहता है ताकि जो कपड़े हैं इधर उधर ना सरके। तो अच्छा है कि पट्टी को आप सेट करते हुए उसी पट्टी पे पिन ऑफ कर दीजिए। तो इस तरह से नीचे की तरफ भी हम पट्टी पे ही जो पिन है उसे लगा लिए हैं। अब इसके नेक पे हम सिलाई लगाएंगे। तो जैसे हमने यहाँ पर कैनवास पेपर कट किया है ना, बिल्कुल वैसे आपको सिलाई लगाना है। तो एक बार तो पट्टी पे हमने सिलाई लगा लिया था अस्तर के ऊपर, ठीक है। अब ये हम दोबारा सिलाई लगा रहे हैं, पट्टी के ऊपर ही ये भी सिलाई लग रहा है, तो ये हमारा दूसरा सिलाई हो गया है। तो कहीं नहीं हमारी पट्टी कहीं नहीं निकलने वाली है, बहुत अच्छे से ये फिक्स हो गई है। तो इस तरह से देखिए हमारा एक साइड सिलाई लग गया है। और ऐसे ही हम इधर कमर पे लगाते हुए जा रहे हैं। जो हमारा कैनवास पेपर है ना उसके नीचे से हमको सिलाई लगाना है ताकि हमारा कमर भी थोड़ा सा टाइट रहे। अब यहाँ पर मैं कट कर ले रही हूँ, आप चाहें तो cutting बाद में करें, दूसरे दूसरे पल्ले में सिलाई लगा के भी आप cutting कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ पर मैं cutting कर ले रही हूँ। तो cutting करके मैंने एक पल्ला अलग कर लिया है। अब यहाँ पर दूसरी तरफ हम कमर से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो अच्छे से सेट कर लें और कमर से इस तरह से हम सिलाई लगाते जाएंगे जैसे वीडियो में आप देख रहे होंगे। बस ऐसा ही आपको सिलाई लगा लेना है। I hope दोस्तों आप लोगों को ना ये समझ आप आ रहा होगा। अगर कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछें तो मैं वो क्लियर करूँगी। तो इस तरह से देखिए हमें यहाँ पर सिलाई लगा लेना है अच्छे से सेट करते हुए। तो हमारी ये जो सिलाई है लग गई है। अभी हम क्वार्टर इंच की मार्जिन देते हुए जो भी कपड़ा है उसे भी हम कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा इजीली दोनों साइड का पल्ला रेडी हो गया, बिना कोई कन्फ्यूज़न के कि एक उल्टा हो गया सीधा हो गया, अक्सर होता है ऐसे। तो ये हमारा दोनों पल्ला रेडी हो गया है। अभी हमें क्या करना है, छोटे छोटे कट लगा देना है ताकि हम इसे पलटे तो फिनिशिंग के साथ ये हमारी पलट जाए। तो हमने इस तरह से छोटे छोटे कट लगा दिए हैं और पिन को निकाल लेते हैं। इसके बाद हमें इसे पलट लेना है। तो पलटना या पलटने के लिए भी बहुत ईजी है। जो हमने डोरी लगाया बस डोरी को आपको खींच लेना है तो पूरा जो कॉर्नर है वो बहुत अच्छे से निकल के बाहर आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए एक साइड हमने पलट लिया है, दूसरी तरफ भी सेम आपको कट करके इसे भी पलट लेना है। तो हमने इस तरह से दोनों पल्ला यहाँ पर पलट लिया है। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर हमको ऊपर से एक टॉप सिलाई लगा देना है और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हमें कट कर लेना है। तो हमने टॉप सिलाई भी लगा लिया और साइड का जो एक्स्ट्रा कपड़ा था मेन फैब्रिक और अस्तर को हमने अटैच करके उसे भी हमने कट कर लिया। अब यहाँ पर हम हमने जो डोरी बनाया था वहाँ पर मैं यहाँ पर simple सा लटकन बना रही हूँ। आप चाहे तो डिज़ाइनर लटकन बना के भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर simple सा लटकन बना लिया है।
तो मैंने चारों डोरी पे अटैच कर लिया है लटकन। और देखिए यहाँ पर अब हमें टक्स पे सिलाई लगाना है, तो हम टक्स पे सिलाई लगा लेंगे। दोनों पल्ले पे लगा लेना है आपको। तो मैंने दोनों पल्ले पे टक्स पे सिलाई लगा लिया है। और ये जो हमारा ब्लाउज़ है वो रेडी हो गया है। तो जो ये हमारी डोरी है उसको हम इस तरह से बांधेंगे। तो इस तरह से तो ये हमने यहाँ पर बांध लिया है। और इसको आप अगर इसका फ्रंट साइड आप बनाते हैं तो पैक रखेंगे तो भी ये ब्लाउज back side से खुल जाएगा। आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.